राहुल प्रियंका और सोन्या गाधी ने पार्टी से तीन गद्दारों को धक्के देकर निकाला बाहर मचा बवाल कॉंग्रेस ने भले ही चुनावी हार से निपटने के लिए चिंतिन शिविर में खूब चिंतन किया हो लेकिन इस महा चिंतिन के बावजूद पार्टी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है तमाम बड़े नेताओं का पार्टी छोड़ने का सिलसला लगातार जारी है राजिस्थार में आयोजी तीन दिवसिय चिंतन शीविर के बाद पार्टी के तीन बड़े नेताओं ने कॉंग्रेस का हाथ छोड़ दिया जिसे पार्टी के लिए एक के बाद एक बड़े जटकों की तरह देखा जा रहा है कॉंग्रेस के चिंतन शिविर को खत्म हुए अभी महज 10 ही दिन हुए हैं लेकिन पार्टी में नेताओं की विदाई का सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है पंजाब के बड़े नेता सुनील जाखर ने कॉंग्रेस चिंतन शिविर के बीच ही अपना इस्तिफा दे दिया था जाखर लंबे समय से पार्टी आला कमान से नाराज चल रहे थे जिसके बाद उन्होंने 50 साल का नाता तोड़ कर बीजीपी का दामन थाम लिया सुनील जाखर के बाद कॉंग्रेस को दूसरा बड़ा जटका गुजरात में लगा जहां पार्टीदार नेता और प्रदेश अध्यक्ष हार्दिक पटेल ने स्तीफे का ऐलान कर दिया हार्दिक पटेल ने अपने स्तीफे के साथ कॉंग्रेस अध्यक्ज सोनिया गादिक के नाम एक चिठी भी लिखी जिसमें उन्होंने कॉंग्रेस को सिर्फ विरोध की राजनीती करने वाली पार्टी बताया वहीं आर्टिकल 370, राम मंदीर और CAA, ANRC जैसे मुद्दो का जिक्र कर BJP सरकार की तारीफ भी की फिलहार हार्दिक पटेल ने किसी भी पार्टी को जोईन नहीं किया है लेकिन माना जा रहा है कि वो चुनाव से पहले BJP में शामिल हो सकते हैं पिछले 10 दिन में कॉंग्रेस को 3 बड़ा जटका पूर्व केंडरिय मंत्री और पार्टी के सीनियर नेता कपिल सिक्बल के तोर पर लगा है